दोस्तों, आज हम Rd sharma के चैप्टर नंबर 16 जिसका नाम है मैट्रिसेस, ठीक है, इसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले इसकी एक्सरसाइज नंबर 1। तो एक्सरसाइज नंबर 1 क्या है कि a matrix A is equals to A I J is an upper triangular matrix if, options दे रखे हैं ए बी सी डी। तो देखते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक मैट्रिक्स ले लेते हैं ए, जो कि हमारी किस तरह से दे रखी है, ए आई जे, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम खोल देते हैं, आई जे की वैल्यू रख देते हैं, तो A one one, A one two, A one three, dash dash dash, ठीक है। और हम मान लेते हैं कि एन तक जाता है ये, इस चूँकि अगर अपर ट्रायंगुलर या लोअर ट्रायंगुलर की बात करते हैं तो उसके लिए स्क्वायर मैट्रिक्स होना ज़रूरी है। तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स हम मान लेते हैं एन क्रॉस एन की, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, A two one, A two two, A two three, dash dash dash, A two N, यहाँ तक जाएगा ये A N one, A N two, A N three, dash dash dash, A N N, ठीक है। अब अपर ट्रायंगुलर अगर कोई मैट्रिक्स है तो क्या होता है, उसका ये डायगोनल एलिमेंट और उसका ये एलिमेंट्स, ये और इसके बीच के जितने सारे एलिमेंट्स हैं वो सारे नॉन जीरो होंगे, उसके अलावा सारे ही एलिमेंट्स ज़ीरो होंगे। यानी इस ट्रायंगल जो है, इस ट्रायंगल, इस ट्रायंगल को छोड़ के बाकी सारे जो एलिमेंट्स हैं वो सारे क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। इसीलिए इसको अपर ट्रायंगुलर कहते हैं, चूँकि ये अपर में ट्रायंगल बना है ना, तो इसलिए ये अपर ट्रायंगुलर कहते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए ए टू वन भी ज़ीरो होगा, और इस तरह से ए यहाँ पे थर्ड रो फर्स्ट कॉलम ये भी ज़ीरो होगा, ठीक है। इस तरह से dash dash A N one तक ज़ीरो होगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे A two two, A two two के नीचे क्या आएगा हमारा, ए थ्री टू, ये भी हमारा ज़ीरो होगा। इसके बाद में हमारा ए थ्री, यहाँ पे A four two, fourth row second column, ये भी ज़ीरो होगा। इस तरह से हमारा ए एन टू ये भी ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर देखिए जितने भी जो हमारे एलिमेंट्स ज़ीरो हैं उसका रो जो है वो उसके कॉलम से स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन है। देखिए 2 हमारा स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 1 है, 3 स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 1 है, एन स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 1 है, 3 स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 2 है और 4 स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 2 है और एन भी हमारा स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 2 होगा। इस तरह से हमारे आगे चल के यहाँ पे 4 स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 3 आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए आई जे ज़ीरो होगा जब I strictly greater than J, J हो, ठीक है। यानी आई अगर जे से स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन है तो ए आई जे ज़ीरो होगा। तो ये कंडीशन है कि एक तो स्क्वायर मैट्रिक होना चाहिए, दूसरी ये कंडीशन होना चाहिए ए आई जे ज़ीरो होना चाहिए आई स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए। तब हम कहेंगे कि ये जो मैट्रिक्स है ये क्या है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी इसका, सॉरी इसमें नॉट स्क्वायर मैट्रिक्स दे रखा है, it is square matrix and ये वाला ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
अब हम एक्सरसाइज नंबर टू देख लेते हैं। ये क्या है, A is any M cross N matrix such that A B and B A are both defined then B is N, दोनों ही डिफाइंड है, ठीक है। तो बी हमारा क्या होगा, तो देखते हैं। सबसे पहले अगर हम मैट्रिक्स के मल्टीप्लिकेशन की बात करें तो ए बी अगर डिफाइंड है तो इसका मतलब ये हुआ कि ए आई जे, यानी इसमें अगर इसका चूँकि दे रखा है हमारा एम ए जो है वो दे रखा है कि एम क्रॉस एन मैट्रिक्स है और बी जो है वो हमें बतानी है। ये हमारे मल्टीपल मल्टीप्लाई तब हो पाएंगे जब इसका कॉलम, ठीक है, इसके रो के इक्वल हो। यानी अगर यहाँ पे एन है तो यहाँ पे भी एन, यानी एन कॉलम है तो यहाँ पे एन रो होने चाहिए, ठीक है। अब कॉलम अगर ए बी हमें सिर्फ डिफाइन करना होता तो M cross N, N cross something हम ले सकते थे, ठीक है। पर इसने कहा है कि बी ए भी डिफाइंड है, यानी यहाँ पे बी आई जे और चूँकि ए आई जे हमें दे रखा है एम क्रॉस एन, अब अगर ये डिफाइंड है बी आई जे तो इसको क्या होना पड़ेगा, यानी इसका ये जो सेकंड वाला जो है ना जिसको हम कहते हैं कॉलम, इसका कॉलम बी आई जे का ए आई जे के रो के बराबर होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा इसका जो कॉलम है वो इसके रो के बराबर है तभी हमारा डिफाइंड होगा, यानी यहाँ पर अगर एन है तो यहाँ पर भी एन होना चाहिए। और बी ए चूँकि क्वेश्चन में दे रखा है कि डिफाइंड है तो इसका मतलब यहाँ पर एम है तो यहाँ पे भी एम होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर बी आई जे एन था, ठीक है, तो हम इसको यहाँ पे एन पुट कर देंगे। अब यहाँ पर चूँकि एम आया है तो यहाँ पे हम एम पुट कर देंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बी आई जे तब डिफाइंड होगा जब ये एन क्रॉस एम टाइप की मैट्रिक्स हो। तो ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन में एन क्रॉस एम टाइप की मैट्रिक्स, तो ऑप्शन बी इसका जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एक्सरसाइज नंबर थ्री की। If E theta is equals to cos theta sine theta minus sine theta cos theta then E alpha into E beta क्या होगा। ऑप्शंस हमारे दे रखे हैं, तो सबसे पहले देखते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा किस तरह से दे रखी है एक matrix, E theta is equals to cos theta sine theta minus का साइन थीटा और ये हमारा कॉस थीटा, ठीक है। ये हमारी इस तरह से मैट्रिक्स दे रखी है। अब हम क्या करते हैं, हमें चूंकि निकालना क्या है ई अल्फ़ा ई बीटा, तो ये भी हमारी टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है तो इसमें मल्टीप्लिकेशन आसानी से हो जाएगा। थीटा की जगह पर हम क्या रखेंगे, अल्फ़ा साइन अल्फ़ा माइनस का साइन अल्फ़ा कॉस अल्फ़ा, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, cos beta sine beta minus का साइन बीटा कॉस बीटा।
अब इसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और दोनों को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये cos alpha into cos beta आएगा, माइनस का sine alpha into sine beta आएगा। तो cos alpha into cos beta minus sine alpha into sine beta क्या होता है हमारा, कॉस अल्फ़ा प्लस बीटा, ठीक है। तो ये कॉस अल्फ़ा प्लस बीटा का फार्मूला होता है। कॉस ए प्लस बी क्या होता है, cos A into cos B plus sine A into sine, sorry minus sine A into sine B. तो ये वाला हम यहाँ पे फार्मूला लगा देंगे। अब देखिए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये cos alpha into sine beta हो जाएगा, sine alpha into cos beta हो जाएगा। तो ये हमारा किसका फार्मूला हो जाएगा, साइन अल्फ़ा प्लस बीटा का फार्मूला हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे देखिए हम माइनस साइन अल्फ़ा को minus cos B sorry cos beta से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये माइनस का sine alpha into cos beta हो जाएगा। और फिर कॉस अल्फ़ा को हम साइन बीटा से, माइनस के साइन बीटा से मल्टीप्लाई करा रहे हैं, तो माइनस का साइन अल्फ़ा माइनस का cos alpha into sine beta हो जाएगा। तो यहाँ पे दोनों में हम माइनस कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा हमारा, माइनस का साइन अल्फ़ा प्लस बीटा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे देखिए इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या आएगा, sine alpha into sine beta, और वो भी चूंकि यहाँ पे माइनस है तो माइनस आ जाएगा, cos alpha into cos beta, तो यहाँ पर ये प्लस का है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या बन रहा है हमारा, cos alpha into cos beta minus का sine alpha into sine beta. तो ये भी हमारा कौन सा फार्मूला है, कॉस अल्फ़ा प्लस बीटा का, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये ई थीटा था ना, E theta is equal to cos theta. अब यहाँ पे थीटा को हम क्या ले लेते हैं, अल्फ़ा प्लस बीटा, चूँकि चारों जगह हमारा अल्फ़ा प्लस बीटा आ रहा है, तो ये हमारा ऑप्शन आ जाएगा इसका ई अल्फ़ा प्लस बीटा, ठीक है। तो हम ऑप्शन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ई अल्फ़ा प्लस बीटा। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि E theta is equals to cos square theta, cos theta into sine theta, cos theta into sine theta, sine square theta, and theta and phi differ by an odd multiple of pi by two, then E theta into E phi हमें जो है निकालना है। तो पहले क्वेश्चन उतार लेते हैं। तो हमने क्वेश्चन नंबर फोर उतार लिया है, ये हमारा दे रखी है मैट्रिक्स और थीटा डिफर फाई, चूँकि हमने ये डिफर वाला सिंबल इसलिए लगाया क्योंकि अगर थीटा बड़ा हुआ तो थीटा माइनस फाई होगा और अगर फाई बड़ा हुआ तो फाई माइनस थीटा होगा, ठीक है। तो हमें चूँकि निकालना क्या है, ये फाइंड आउट करना है, तो ई थीटा तो हमारा ये हो जाएगा और ई फाई क्या होगा हमारा, थीटा की जगह पर हम फाई पुट कर देंगे। तो देखते हैं ये हमारा आ जाएगा cos square theta, cos theta into sine theta, cos theta into sine theta और ये साइन स्क्वायर थीटा। इसके साथ हमारा किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, cos square phi cos phi into sine phi Cos phi into sine phi और ये साइन स्क्वायर फाई, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, cos square theta into cos square phi, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या आएगा, प्लस का cos theta into sine theta into cos phi into sine phi. अब चूंकि इतने लंबे लंबे टर्म आ रहे हैं तो हम क्या करते हैं कि इसको जो हमारी मैट्रिक्स आएगी इसको हम पहले मान लेते हैं कि हमारी मैट्रिक्स आएगी A one two A second row यानी first row second column, first row first column, first row second column, second row first column और सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसको ले लिया और यहाँ पे ये हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, ए वन वन के इक्वल, चूँकि हमने इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया। अब हम वन ए वन टू निकाल लेते हैं। ए वन टू हमारा क्या आएगा, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा, इसको जब इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो cos square theta into cos phi into sine phi, ठीक है, प्लस इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा cos theta into sine theta into sine square phi. और ए टू वन निकाल लेंगे, ठीक है। तो टू वन क्या आएगा हमारा, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, cos theta into sine theta into cos square phi plus cos phi into sine phi into sine square theta, ठीक है। और फिर हम निकाल लेंगे ए टू टू, जो कि क्या आएगा हमारा, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा cos phi into sine phi into cos theta into sine theta plus का sine square theta into sine square phi. तो इस तरह से हमने ये चारों टर्म निकाल लिए इसके, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, ए वन वन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो ए वन वन हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, यहाँ पे हम कॉस थीटा और कॉस फाई को कॉमन ले सकते हैं, चूँकि यहाँ पर भी है और यहाँ पे भी है, तो ये हमारा आ जाएगा cos theta into cos phi, ये हमारा बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या बचेगा, cos theta into cos phi plus sine theta into sine phi, ये बचेगा। और cos theta into cos phi plus sine theta into sine phi किसके इक्वल होता है हमारा, कॉस थीटा माइनस फाई, या फिर हम फाई माइनस थीटा भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, A one two, A two one, A two two को भी जो है हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे ए वन टू हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से देखिए ये कॉस स्क्वायर थीटा है, कॉस फाई है, साइन फाई है, इधर देखिए कॉस थीटा है, और साइन स्क्वायर फाई है, साइन थीटा है। यहाँ पे हमें देखिए, यहाँ पे कॉस फाई है, यहाँ पे कॉस फाई नहीं है, यहाँ पे साइन फाई है, यहाँ पे साइन फाई नहीं है, पर साइन फाई है इसमें, पर यहाँ पे कॉस स्क्वायर कॉस थीटा भी है और यहाँ पे भी कॉस थीटा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हमारा कॉस थीटा कॉमन मिल जाएगा और साइन फाई कॉमन मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या बचेगा हमारा, cos theta into cos phi, cos theta into cos phi, फिर इधर sine theta into sine phi. तो यहाँ पर भी हमारा कॉस थीटा माइनस फाई आ जाएगा, ठीक है। और इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे टू वन निकालूँ तो ये क्या आ जाएगा हमारा, देखिए यहाँ पे कॉस थीटा है पर इधर कॉस थीटा नहीं है, साइन थीटा है तो यहाँ पे भी साइन थीटा है, कॉस फाई है तो यहाँ पे भी कॉस फाई है। तो यहाँ से हमारा क्या कॉमन मिल जाएगा, कॉस फाई और साइन थीटा। तो सिमिलरली यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर से कॉस फाई गया, कॉस थीटा बचा, cos theta into cos phi plus sine theta into sine theta into sine phi. तो यहाँ पर भी हमारा सिमिलरली ऐसे ही आ जाएगा, थीटा माइनस फाई, ठीक है। अब हम ए टू टू निकाल लेते हैं, तो यहाँ पर भी देखिए कॉस फाई है पर इधर कहीं पे कॉस फाई नहीं है, तो साइन फाई है तो साइन फाई इधर भी है, साइन कॉस थीटा इधर है, कॉस थीटा इधर नहीं है, तो साइन थीटा इधर है, साइन थीटा इधर भी है। तो हमारा यहाँ से जो कॉमन मिलेगा वो मिलेगा sine theta into sine phi, और यहाँ पर ये हमारा क्या है, कॉस थीटा माइनस फाई आ जाएगा, ठीक है। चूँकि ऊपर की तरह आ जाएगा हमारा, यहाँ पर भी cos theta into cos phi बचेगा, sine theta into sine phi बचेगा। अब चूँकि क्वेश्चन में हमारा क्या दे रखा है कि डिफर डिफरेंस जो है थीटा डिफर फाई क्या है, two n minus one pi by two, यानी ऑड नंबर मल्टीपल है ऑड नंबर्स का पाई बाई टू में, ठीक है। अब चूँकि हम जानते हैं कि cos cos two n minus one pi by two, n की हर एक वैल्यू के लिए क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो अब ये हमारी एन की अगर मैं वन रख रहा हूँ तो क्या आएगा, ये टू माइनस वन यानी cos pi by two, cos pi by two भी ज़ीरो होता है, टू रखूँगा तो फोर माइनस थ्री यानी three pi by two, three pi by two को हम क्या लिख सकते हैं, pi plus pi by two, तो pi plus pi by two यानी कॉस पाई बाई टू फिर आ जाएगा, फिर ज़ीरो हो जाएगा। इस तरह से हमारी एन की हर एक वैल्यू के लिए ये ज़ीरो आएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा। तो ये हमारा ए वन वन भी ज़ीरो हो जाएगा, ए वन टू भी ज़ीरो हो जाएगा, ए टू वन भी ज़ीरो हो जाएगा, ए टू टू भी ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब ई थीटा, ये जो हमारी मैट्रिक्स इसने फाइंड करने को बोली थी E theta into E phi, तो ये हमारी क्या आ जाएगी, E theta into E phi, ये हमारी इक्वल टू हो जाएगी ज़ीरो, ठीक है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फाइव का, सॉरी फोर का। तो हमारी मैट्रिक्स क्या आई, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो ज़ीरो ज़ीरो मैट्रिक्स क्या होती है हमारी, नल मैट्रिक्स। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ठीक आगे आपको एक्सरसाइज नंबर हम फाइव देख लेते हैं। फाइव एक्सरसाइज क्या कहता है, if A is equals to this and B is equals to ये दे रखा है, ठीक है। Are two matrix such that the product A B is the null matrix. Similar question है, यहाँ पे देखिए ई थीटा हमारा इस तरह से दे रखा था, तो ए यहाँ पर भी हमारा सिमिलर दे रखा है, बस यहाँ पे थीटा की जगह पर अल्फ़ा कर दिया है। और यहाँ पे हमारा E theta into E phi दे रखा था, तो यहाँ पे भी हमारा ए बी दे रखा है, तो यहाँ पे E theta into E phi था, तो हमारा E theta into E phi null matrix आ रहा था। कब आ रहा था, जब थीटा और फाई का डिफर जो है वो ऑड मल्टीपल है पाई बाई टू का। तो यहाँ पे इसका जो मल्टीपल है इसने क्वेश्चन में ही दे रखा है कि नल है, ठीक है। तो यहाँ पर इसने पूछा है कि अल्फ़ा माइनस बीटा क्या होगा, तो सिमिलर क्वेश्चन है, तो इसमें हमारा क्या हम बोल सकते हैं, चूँकि इसमें दे रखा था odd multiple of pi by two, तभी ये हमारा ज़ीरो हुआ, वरना अगर ये दे नहीं रखता तो हमारा ज़ीरो नहीं होता। तो इसमें भी हमारा क्या होना चाहिए, an odd multiple of pi by two. तो ये हमारा अल्फ़ा माइनस बीटा क्या है, an odd multiple of pi by two. तो ये पांचवा हमारा इस तरह से हो जाएगा। सिमिलर है फोर और फाइव, बस थोड़ा सा फेरबदल किया गया है। तो आज के लिए बस इतना ही। और यहाँ पे जो हमने ज़ीरो लिखा है, दरअसल ये ज़ीरो मैट्रिक्स है, ये ज़ीरो मैट्रिक्स है। तो ज़ीरो मैट्रिक्स यानी null matrix zero comma zero comma zero, ठीक है। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।